हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे metadoxyl टैबलेट के बारे में। तो metadoxyl दोस्तों, ये इसका एक ब्रांड नेम होता है, जबकि इसके अंदर जो medicine होती है वो होती है दोस्तों metadoxine. इसकी जो स्ट्रेंथ होती है दोस्तों वो होती है 500 मिलीग्राम। अब दोस्तों बात करेंगे हम इसके यूज़ के बारे में। तो ये एक एंटीऑक्सीडेंट medicine है। ये लीवर को हार्मफुल सब्सटेंस से डैमेज होने से दोस्तों बचाती है। अगर कोई ज़्यादा मात्रा में कोई शराबी शराब पी लेता है दोस्तों, तो metadoxyl उसको क्या करती है, उसका जो अल्कोहल कंजप्शन उसने किया है तो उसके अल्कोहल को दोस्तों ये यूरिन के थ्रू मतलब कि पेशाब के थ्रू जो है ये निकाल देती है। ओके, तो अब यहाँ पर हम देख पा रहे हैं ये नॉर्मल लीवर है और ये fatty liver है। तो जो लोग ज़्यादा शराब पीते हैं दोस्तों तो उनका नॉर्मल लीवर जो है fatty liver में कन्वर्ट हो जाता है। fatty liver फिर बाद में livercirrhosis में कन्वर्ट हो जाता है। तो अब दोस्तों इस लीवर को ठीक करने में इस medicine का यूज़ किया जाता है, metadoxyl medicine का। ओके, अब बात करेंगे दोस्तों इसकी डोज के बारे में। तो पर डे जो है दोस्तों इसको एक या दो टैबलेट ले सकते हैं। दो टैबलेट लेंगे तो ऐसा बी डी इसको ले सकते हैं पर डे। तो एक टैबलेट में इसकी जो स्ट्रेंथ होती है एक टैबलेट की वो होती है 500 मिलीग्राम। दो टैबलेट की स्ट्रेंथ कितनी होगी, 1000 मिलीग्राम। तो 500 से 1000 मिलीग्राम पर डे आप इसको ले सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों इसके side effects की। तो क्या-क्या side effects यहाँ पर देखने को मिलते हैं। पहला है दोस्तों नोजिया, मतलब फीलिंग ऑफ वोमिटिंग, मतलब कि जी मिचलाना। ओके, जी मिचलाना या जी घबराना को नोजिया बोलते हैं। दूसरा है दोस्तों वोमिटिंग, मतलब कि उल्टी आना। नेक्स्ट है दोस्तों डिजीनेस, मतलब कि सर चकराना। उसके बाद आता है डायरिया, मतलब कि बार बार दोस्तों लेटरिन की शिकायत आना। उसके बाद आता है दोस्तों टेकीकार्डिया। टेकीकार्डिया क्या होता है दोस्तों, जब हार्ट बीट जो है नॉर्मल से ज़्यादा हो जाती है, मतलब कि 100 बीट पर मिनट से ज़्यादा हो जाती है, तो ये सिचुएशन होती है दोस्तों टेकीकार्डिया का। जबकि नॉर्मल सिचुएशन जो होती है हार्ट की, नॉर्मल रेट होती है 60 टू 100 बीट पर मिनट, 60 से 100 बीट पर मिनट है तो वो नॉर्मल हार्ट रेट होती है। इससे ज़्यादा होगी तो टेकीकार्डिया का केस हो जाएगा। उसके बाद आता है दोस्तों स्टमक अपसेट। तो स्टमक जो है दोस्तों यहाँ पर अपसेट रहता है, मतलब कि पेट में यहाँ पर गड़बड़ी रहती है। ओके, अब नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों इसके अवॉइड की। तो ये medicine दोस्तों प्रेग्नेंट लेडी को नहीं देनी होती है। और लैक्टेशन, मतलब कि जो लेडी जो है बर्थ के बाद जो है जो बच्चे को दूध पिला रही होती है तो उसको भी ये नहीं देनी होती है। Okay, thank you.